नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रोशन मिश्रा। 2024 लोकसभा चुनाव के नतीजे कई तरीके से पढ़े जा रहे हैं, कई तरीके से इसके मायने निकाले जा रहे हैं। इसमें कोई दो राय नहीं है कि इन नतीजों का बहुत व्यापक असर होने वाला है, बहुत तरीकों से इसे पढ़ा जा सकता है। जिसकी भी रुचि है राजनीति में, सामाजिक शास्त्र में, उसके लिए बहुत कुछ है जानने के लिए, लेकिन एक एक अध्याय को पलटने में समय लगेगा। एक ऐसे शख्स की यहां बात करनी जरूरी है जो भविष्य की राजनीति को देखा जाए तो ऐसा लगता है कि यहां से बहुत कुछ है उसके लिए। एक ऐसी जीत, एक ऐसी सीट की बात मैं कर रहा हूं जिसकी गूंज दिल्ली तक सुनाई दे रही है। ऐसे समय में जब आप कोलिशन गवर्नमेंट के दौर में फिर से लौट कर आ रहे हैं, लेकिन एक तबके की जो सियासत होती है उसमें भी लोगों की नजर रहती है कि कुछ कौन सा वर्ग किसके साथ खड़ा होता है, किसे रिप्रेजेंट करता है। दलित राजनीति देश में कोई नई नहीं है, कई दलित नेता इससे पहले रहे हैं, लेकिन एक चेहरा जो ऐसा लगता है कि आने वाले समय में अपनी पहचान बना सकता है और एक सीट जिससे जिससे उसकी शुरुआत हुई है वो है पश्चिमी यूपी की नगीना सीट। आरक्षित सीट है और नेता का नाम है, दलित युवा नेता है चंद्रशेखर आजाद। आजाद समाज पार्टी उन्होंने बनाई, अपने बैनर तले ही चुनाव लड़ने का फैसला किया, लेकिन उससे पहले कई तरह की खबरें चुनाव से पहले आई जब अखिलेश यादव के साथ उनकी मुलाकात और सीटों को लेकर सामंजस्य बिठाने की कोशिश, कोई नतीजा नहीं निकलता है और अपने दम पर वो कैंपेन करते हैं, उनकी एक पूरी टीम तैयार होती है और जब निक-, नतीजा निकल कर आता है, देखिए डेढ़ लाख से ज्यादा वोटों से उन्होंने जीत दर्ज की है नगीना से। ये सीट अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है, ये शख्स अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है जिस पर बात करना जरूरी है। और ऐसे समय में हम इस व्यक्ति की बात कर रहे हैं जब दलित राजनीति को लेकर यूपी में परचम लहराने वाली बीएसपी, बहुजन समाज पार्टी की चमक फीकी हो रही है। मायावती एक तरीके से सीन से बाहर हो चुकी हैं। इस समय चुनावी नतीजों में अगर आप देखें तो वोट शेयर धड़ाम हो चुका है बीएसपी का, शून्य, जीरो सीट मिली है। 2014 में ऐसा हुआ था। तीन दशक की राजनीति में अगर देखा जाए तो ये दूसरी बार ऐसा मौका आया है जब बीएसपी को एक भी सीट लोकसभा चुनाव में हाथ नहीं लगी। 424 ऐसी सीटें थीं जिसमें बीएसपी ने अपने कैंडिडेट फील्ड किए। उन्यासी सीटें Uttar Pradesh में ही थीं, लेकिन एक भी सांसद जीतने में और संसद पहुंचने में कामयाब नहीं हुआ। तो ऐसे समय में ये जीत अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है। दलितों की हिमायती और दलितों की राजनीति करने के झंडा बरदार कहे जा रहे चंद्रशेखर आजाद के आने वाले वक्त में दलितों की आवाज उठाते हुए संसद के अंदर नजर आ सकते हैं। क्या एक तरीके से अपने वोटर्स को और कंसोलिडेट कर सकते हैं, उस पर बात करें उससे पहले नगीना से उनकी जीत पर बात करना जरूरी है। जैसा मैंने कहा कि लगभग एक लाख इक्यावन हजार मतों से उन्होंने जीत दर्ज की है अंतर से, और दूसरी तरफ देखा जाए तो वोट शेयर पचास फीसदी से ज्यादा है, इक्यावन दशमलव एक नौ फीसदी वोट शेयर उनको मिला है। छत्तीस फीसदी वोट शेयर बीजेपी का यहां पर कम हो गया।
हालांकि बीएसपी के लिए ये सीट काफी, इससे पहले अगर आप 2019 के चुनाव को देखें, मैं उस पर जाऊंगा, लेकिन बीएसपी के सुरेंद्र पाल सिंह, मैं इसलिए कह रहा हूं कि बीएसपी का वोटर्स एक तरीके से शिफ्ट होता नजर आया। बहुत सी सीटों में वो समाजवादी पार्टी के साथ या इंडिया अलायंस के साथ गया। नगीना सीट में साफ नजर आता है कि सुरेंद्र पाल सिंह जो बीएसपी के टिकट पर चुनावी मैदान में थे, उन्हें एक दशमलव तीन तीन फीसदी वोट मिलता है। समाजवादी पार्टी के मनोज कुमार को दस दशमलव दो दो फीसदी वोट मिलते हैं और बड़ा हिस्सा वोटर्स का एक तरीके से चंद्रशेखर आजाद के साथ जाता है। 2019 के अगर आप देखें तो बीएसपी ने यहां से गिरीश चंद को खड़ा किया था, जिन्होंने बीजेपी की यशवंत सिंह को एक लाख छियासठ हजार मतों से मात दी थी। नगीना की अगर आप जातीय समीकरण देखते हैं तो लगभग 20 फीसदी जो दलित जाटव समुदाय से जो लोग आते हैं वो बीएसपी के कोर वोटर्स कहलाते हैं, कहलाते रहे हैं। लेकिन इस बार ऐसा लगता है क्योंकि 20 फीसदी आप वो रख लीजिए, 40 फीसदी यहाँ पर मुस्लिम मतदाता है और उसके बाद राजपूत है, अग्रवाल है, कुर्मी समाज के भी लोग यहाँ पर आते हैं, ओबीसी हैं। लेकिन ऐसा लगता है कि बड़ी संख्या में जो बीएसपी का वोटर्स रहा है पारंपरिक तौर पर, वो सीधे चंद्रशेखर आजाद के साथ गया और मुस्लिम वोटर्स भी बहुत संख्या में चंद्रशेखर आजाद के साथ लामबंद हुए हैं। ऐसा क्यों हुआ ये मैं आगे आपको बताऊंगा। दलितों के वोट के अलावा मुस्लिम वोट बैंक किस तरीके से चंद्रशेखर आजाद के साथ गया। लेकिन जो तीन सवाल यहां से उठ खड़े हुए हैं कि बीएसपी जो दलितों की आवाज बन, बनते हुए नजर आई है इतने दशकों तक, क्या चंद्रशेखर आजाद एक चेहरा हो सकते हैं? क्या वो संसद में आवाज उठाते हुए नजर आ सकते हैं? क्या देश के बाकी हिस्सों में, खासतौर से Uttar Pradesh में, चंद्रशेखर आजाद की मान्यता और बढ़ सकती है? क्या बीएसपी के बीएसपी का जो वोट बैंक श्रिंक कर रहा है, सिकुड़ रहा है, उसको अपने पक्ष में लामबंद करने वाली जो दलित राजनीति होती है उसको एक तरीके से उठा सकते हैं चंद्रशेखर आजाद? क्योंकि बड़ा वोट बैंक जो दलितों का था वो इस समय ऐसा लगता है कि इंडिया ब्लॉक के साथ गया। और उसके पीछे आप रीजन ढूंढने की कोशिश करेंगे, जो 2019 में ऐसा लग रहा था कि दलित वोट बैंक खासी संख्या में पीएम मोदी के साथ लामबंद हुआ नजर आया था, वो ऐसा ऐसा बदलाव क्यों हुआ? कई पहलू सामने आ रहे हैं। उसमें सबसे बड़ा पहलू ये कि ये कहा जाना और कई नेताओं का खुले तौर पर कहना कि अगर बीजेपी इस बार एनडीए 400 पार जाएगी, बीजेपी पूर्ण बहुमत के साथ एक बार फिर से आती है तो संविधान में बदलाव कर सकती है। हालांकि बीजेपी के नेता इसका खंडन करते रहे, लेकिन इसमें बहुत देर हो गई और ये जो मैसेज पहुंचा उसने एक डेंट पहुंचाने की कोशिश की। जो एसपी का वोट बैंक, दलितों का वोट बैंक एक तरीके से कंसोलिडेट हुआ, वो बनता नजर आया। लेकिन मैं फिर से उसी टॉपिक पर लौटूंगा क्योंकि दलितों की राजनीति आमतौर पर पिछले कुछ दशक में हमने देखा एक बड़े चेहरे के सहारे चलती रही है। एक पार्टी के साथ दलित वोट बैंक जुड़ाव महसूस करता रहा है, लेकिन उस वोट बैंक का कम होना और उस नेता का कम एक्टिव होना, यह भी सच है कि बीएसपी का वोट बैंक अगर श्रिंक कर रहा है, सिकुड़ रहा है, तो दूसरी तरफ अब मायावती को देखिए, क्या वाकई मायावती उस तरीके से एक्टिव नजर आई? ऐसा लगता है 2014 के बाद उन्होंने अपनी राजनीति को आप खुद ही एक तरीके से पैसिव मोड में डाल दिया हो, उस तरीके से एक्टिव नजर नहीं आती। इस बार भी उन्होंने कई जनसभाएं की हैं, उनके जो भतीजे हैं उनको आगे करते हुए वो उत्तराधिकारी घोषित करने की कोशिश उन्होंने की, उसके बाद उन्हें पद से हटाया भी गया। लेकिन क्या मायावती ने जानबूझकर ये फैसला लिया, वो एक्टिव नहीं रहना चाहती, तो क्या वो कमी की भरपाई भी चंद्रशेखर आजाद पूरी कर सकते हैं? बीएसपी का जैसे मैंने कहा, मैं चंद्रशेखर आजाद की राजनीति जिस तरीके से उभरती हुई नजर आ रही है उस पर बीएसपी पर इससे वोट बात कर रहा हूं, क्योंकि जो एक वोट शेयर है ये सवाल उठ खड़ा हुआ है यूपी की सियासी गलियारों में। दिल्ली के तमाम राजनीतिक विश्लेषक इस पर बात कर रहे हैं कि जो पारंपरिक तौर पर यादव मुस्लिम वोट बैंक लेकर चलने वाली समाजवादी पार्टी है, उसके साथ दलित वोट बैंक जुड़ता नहीं रहा है। बहुत जगह टकराव ये साफ तौर पर देखा गया। तो ऐसा क्या किया है? एक तरफ ये कहा जा रहा है कि पीडीए की बात की अखिलेश यादव ने, इस बार पिछड़े दलित और अल्पसंख्यक की बात की, लेकिन सिर्फ बात करने या नारे देने से लोग नहीं जुड़ते। वो जुड़ाव एक गलत, एक अफवाह ने काम किया और वो जो वोटर शिफ्ट होते हुए नजर आया था 2019 में बीजेपी के साथ, वो बीएसपी के साथ साथ छोड़कर चला गया समाजवादी पार्टी के। तो आने वाले वक्त में उसे एक ऐसा चेहरा चाहिए होगा जो उसकी राजनीति को रिप्रेजेंट कर सके, जैसे मायावती ने किया, जैसे काशीराम ने किया। क्या चंद्रशेखर आजाद वो कर सकते हैं? तो इससे पहले आप बीएसपी को देखिए कि बीएसपी का उभार कैसे हुआ और कैसे ढलान पर गई। अगर आप देखें तो 2019 में 10 सीटें बीजेपी को, बीएसपी को मिली थी। समाजवादी पार्टी और बीएसपी का अलायंस हुआ, बीएसपी को बड़ा फायदा हुआ। समाजवादी पार्टी ने नतीजों के बाद यह कहा कि जो वोटर्स थे बीएसपी के वो आ, वो शिफ्ट नहीं हुए समाजवादी पार्टी के साथ, और इसलिए समाजवादी पार्टी को 5 सीटें मिलती हैं और बीएसपी को 10 सीटें मिलती हैं। लेकिन अलायंस करने की मजबूरी इसलिए हुई क्योंकि 2014 में मोदी लहर के सामने बीएसपी का वोटर्स एक तरीके से शिफ्ट हुआ था और बीएसपी को एक भी सीट नहीं मिली थी। अगर आप इससे पहले देखें तो उन्नीस सौ छियानवे में 11 सीटें, उन्नीस सौ अट्ठानवे में 5 सीटें, उन्नीस सौ निन्यानवे में थोड़ी वक्त बाद अटल जी की सरकार गिरी, फिर से चुनाव हुए, 14 सीटें बीएसपी को मिली थी और 2009 में 21 सीटें। और उसके बाद देखिए आप तो किस तरीके से 2014, 2019 के आंकड़े सामने आए और इस समय बीएसपी लगता ही नहीं था कि जमीन पर बीएसपी लड़ने की कोशिश में भी है, इसलिए चंद्रशेखर आजाद की बात हो रही है। लेकिन इससे पहले जब 2019 की मैं बात कर रहा हूं, 2024 की बात कर रहा हूं, तो 2022 की बात करना जरूरी है, क्योंकि यूपी विधानसभा चुनाव ऐसे में जब बीएसपी का कोर वोटर यूपी से आता है, यूपी पे खासा फोकस दलित राजनीति में बीएसपी का रहा है, तो यहां पर हुआ क्या? 2022 के विधानसभा चुनाव यूपी के अगर आप देखेंगे तो आप पाएंगे कि बहुत ज्यादा मुस्लिम कैंडिडेट यहां पर फील्ड किए गए मायावती की ओर से, लेकिन नतीजा बिल्कुल सिफर रहा। मुस्लिम कैंडिडेट जीतने में नाकाम रहे, एक भी मुस्लिम कैंडिडेट जीत कर नहीं विधानसभा पहुंचा। और जो मुस्लिम वोट बैंक था वो भी नहीं लगता है कि बहुत खासी संख्या में मायावती के साथ गया। इसके अलावा 2024 के लोकसभा चुनाव में जो कैंडिडेट फील्ड किए गए उसमें सबसे ज्यादा मुस्लिम कैंडिडेट मायावती ने फील्ड किए, बीएसपी ने फील्ड किए। और इंडिया ब्लॉक के नेताओं ने आरोप लगाना शुरू किया कि एक तरीके से बीजेपी की बी टीम हो चुकी है बीएसपी, बीएसपी बीजेपी को फायदा पहुंचाने के लिए मुस्लिम कैंडिडेट को फील्ड कर रही है जिससे मुस्लिम वोटर्स बढ़ जाएं। लेकिन चुनावी नतीजे साफ इशारा करते हैं कि मुस्लिम मतदाताओं ने मन बना लिया था वो इंडिया ब्लॉक के साथ जाएंगे और दलित वोटर्स छोड़कर चले गए, इसलिए बीएसपी की हालत हुई। लेकिन नगीना सीट में आप देखिए 40% मुस्लिम मतदाता हैं और ये साफ इशारा करते हैं कि चंद्रशेखर आजाद के साथ वो खड़े नजर आए। चंद्रशेखर आजाद इससे पहले लगातार सुर्खियों में रहे हैं। मैं आऊंगा कि किस तरीके से उनकी politics ने शेप लिया, लेकिन अगर आप 2017 की घटना का जिक्र करूंगा जिससे ना सिर्फ यूपी, Lucknow बल्कि दिल्ली के सियासी गलियारों में चंद्रशेखर आजाद नाम के शख्स की बात होने लगी, भीम आर्मी की बात होने लगी। हुआ यह कि सहारनपुर के एक गांव में क्लैश होता है राजपूत समाज में और चंद्रशेखर आजाद की के दलित समाज के लोगों में, और उसमें एक तरीके से टकराव की मुद्रा में रहते हैं और उसके बाद इनके ऊपर केस दर्ज होता है, इन्हें जेल जाना पड़ता है, एनएसए लगाया जाता है और 2018 में एनएसए हटाए जाने के बाद लंबा वक्त जेल में बिताने के बाद चंद्रशेखर आजाद को रिहा किया गया। जो सीए प्रोटेस्ट होते हैं उसमें भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हैं और एक तरीके से इस, इस कवायद ने, इस पूरे एक्शन ने चंद्रशेखर आजाद को सुर्खियों में ला दिया। मुस्लिम वोट बैंक, बैंक भी उनके साथ जुड़ा और दलित वोट बैंक को भी एक नई पहचान दिलाने की कोशिश उनकी ओर से की गई थी। तो चंद्रशेखर आजाद को भी इस तरह की राजनीति करने से एक अलग तरह की पहचान मिली। अगर आप देखें तो हो क्या रहा है इस समय, हम एक व्यक्ति की बात कर रहे हैं और ये नहीं भूलना चाहिए कि भीम आर्मी की अगर आप सपोर्टर्स देखेंगे तो यूपी के कई जिलों में आप उनको पाएंगे। मैंने भी यूपी चुनाव प्रचार के दौरान ये देखा है कि दलित वोटर्स किस तरीके से भीम आर्मी की बात करते हैं, चंद्रशेखर आजाद की बात करते हैं। हालांकि वो नगीना तक ही सीमित थे, पूरी कोशिश वो कर रहे थे कि अखिलेश यादव के साथ सीट शेयरिंग को लेकर बात बन जाए, बात नहीं बनी और अपने दम पर, अपने, अपनी पार्टी, अपने नाम पर वो चुनाव चिन्ह पर चुनाव लड़ने का फैसला करते हैं, जीतते हैं। लेकिन ऐसा लगता है कि अब उनकी राजनीति नगीना से बाहर निकलती हुई नजर आएगी। ऐसे समय में एक तरफ मैंने आपको बताया चंद्रशेखर आजाद पर नजर सबकी होगी और ये भविष्य की राजनीति दलितों की करती नजर आ सकते हैं। दूसरी तरफ मायावती ने एक तरीके से उत्तराधिकारी आकाश आनंद को बनाने की कोशिश की, उन्होंने घोषित भी किया, कन्वेनर भी बनाया उनको, लेकिन ऐसा कुछ हुआ चुनाव प्रचार के दौरान कि एक महीने के अंदर आकाश आनंद से वो जिम्मेदारी ले ली गई। बीएसपी के लिए आगे की राजनीति कौन संभालेगा, कौन वो झंडा लेकर चलेगा जो काशीराम और मायावती लेकर चलते रहे, ये एक बड़ा सवाल है। और दूसरी तरफ दलित राजनीति को पहचान देने के लिए एक नया चेहरा सामने आ चुका है और वो है चंद्रशेखर आजाद। उनकी भविष्य की राजनीति क्या होगी, वो किस ब्लॉक के साथ जुड़ते हुए राजनीति करेंगे या वो अलग रास्ता चुनेंगे? वो Uttar Pradesh तक अपने आप को सीमित रखते हैं, लेकिन ऐसे समय में जब चुनाव हो गए हैं तो दिल्ली में अपनी जगह तलाशने की, टटोलने की कोशिश करते हैं, क्योंकि यहाँ पर एक एक सीट के बड़े मायने हैं। ये देखना दिलचस्प होगा। लेकिन इस पूरे नतीजों में हम एक सीट और एक व्यक्ति की बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये भविष्य के संकेत यहाँ से मिल रहे हैं कि इस व्यक्ति को, इस सीट को, इस दायरे को तक सीमित नहीं रखना चाहिए। छोटे-छोटे पॉकेट्स में दलित वोट बैंक किसी व्यक्ति को अपना नेता के तौर पर देख रहा है तो आने वाले वक्त में ऐसा लगता है कि बीएसपी की राजनीति जिस तरह की रही है वही राजनीति झंडा उठाए चंद्रशेखर आजाद करते नजर आ सकते हैं और एक तरीके से दलित वोट बैंक को कंसोलिडेट करते हुए नजर आ सकते हैं। इस पर आपकी राय क्या है? इस नए युवा चेहरे के बारे में, युवा नेता के बारे में आप क्या सोचते हैं? हमें जरूर कमेंट बॉक्स में बताएं। आज के विश्लेषण में इतना ही। नमस्कार।